bod with motion or time एक ऐसा chapter जिससे की एक चीज जो एक जगा से दूसर जगह पे जा रही उसकी स्पीड क्या है प्लस उस्पीड को नापने के लिए distance नापने के तरीकें प्लस, उस स्पीड को नापने के लिए time कि कितना समय लगा एक जगह से दूसर जगह जाने के लिए यह तीन अज़ा परें को कैसे calculate के आज और आज की date में ही पुराने जमाने में time को कैसे calculate के जाता था इसके बहुत सारे अलग1 तरीके हैं जो कि मैं आपको इस chapter में दिखाऊंगा तो एई chapter 13 ने class 1 की science की किताब का जिसका title है motion and time काफी कुछ आपको पता चलेगा friends फिर अलग-अलग तर से पढ़ रहे हैं उनकी concepts building के लिए अच्छा है ही और जो लो competitive exam से त्यारी कर रहे हैं उनके लिए यह useful है पस उनको थोड़ा patience रखना पड़ेगा शुरू करने से पहले पता दो आपने class 6 की वीडियो को ढंसे देखा या class 6 की किताबों को साई से पढ़ा है तो अब कुछ examples है अलग अलग टाइप के motion के आपको identify करना है कि examples कौन से तरीके के motion का example जो soldiers march past कर रहे हैं तो यह public parade होती है इंडिया में friends राजपत पे तो आपने उस parade को देखा होगा वहाँ पर ज circular motion में गूम रहे लेकिन बुला काड़ सीधे straight line में चल रही है अब यहां पे hands of an athlete in a race आप देखिए जब एक आदमी दोड़ता है आप खुद दोड़िये तो आपके हाथ पहले तो आगे जाएंगे फिर पीछे आएंगे फिर आगे जाएंगे फिर पीछे आएंगे क्या य circular motion में चलेगा इसे बिल्कुल नॉर्मल सी बात हो गए उसी तरह कि इस motion of earth around the sun यह अविसी मतले कि आप elliptical order में जाता है elliptical orbit में जाता है आपका sun आपका earth sun के चारो तरफ बढ़ यहां पर आप सको circular motion नहीं बोरोगे swing का motion periodic होगा pendulum का motion periodic होगा और hands of an athlete in a race भी periodic ही लग रहा है confirm करिए आपको comment section में कई लोगों से बात करने के बात जब तक यह chapter खतम होगा तब तक यह सारे concepts आपके दिमाग में clear हो जाएंगे अब देखे हम लोग अपने normal चपचीजों को देखते हैं अपने चारो तरफ तो उन चीजों की comparativeness को देखके हम लोग यह identify कर लेते हैं आसानी से कि भाई कौन सी चीज slow है और कौन सी चीज fast है कैसे कि जैसे कि आपने आपके दो भाई हैं और आपने एक भाई से बोला कि ज slowness और fastness की जो आपने पैमाना तेख किया वो आपने comparison में किया कि एक भाई दूसरे भाई से तेजी से खाना लेके आ रहा है ठीक है तो यहाँ पर हमको यह समझना है कि आप slow और fast को decide करोगे इसके base क्या होगा इसका reference क्या होगा अब उसको वैकल के terms में देख लेते हैं कु कि straight path में चलते हैं और फिर इनके motion को slow और fast में identify करिए यह काफी एक अच्छा काम है आपको बहुत सारे object रहे से चाब तरफ मिल जाएंगे और आप यह कैसे पता करते हो वही मेरा सवाल कि एक object slow है यह एक object fast है अब मान लिजा आप एक किसी reference point में खड़े हो और आपके सामने सड़क है और सड़क पर कुछ वेकल्स चल रहे हैं तो अगर आप एक minimum amount तक उन वेकल्स को देख पाते हो कुछ distance तक तो आप यह देख पाऊगे कि भाई उन वेकल्स में सबसे तेज कौन सा है और सबसे धीमा कौन सा है अब यही पर हम लोग एक activity करते हैं इसके तू activity 13.1 है कि 13.1 और 13.2 दोनों के वेकल्स को देखें अब 13.1 पहले वाली position है और उसके बात वाली position है 13.2 तो आप देखेंगे कि भाईया position बहुत सारे वेकल्स की बदल जाएगी आप को करना क्या है तो आपको यह माल के पता करना है कि यह कौन सा वेकल सबसे तेज चल रहा है और कौन सा वेकल सबसे दी में चल रहा है तो दोनों फोटो को देखते हैं, यह फोटो आपको नजर आ रही है यहाँ पे, एक लाल वाली गाड़ी को देखते हैं, तो यह लाल वाली गाड़ी बहुत सदा डिस्टेंस में इसको फर्क नहीं आ रहा है, इस ग्रीन वाली गाड़ी ग्रीन वाली गाड़ी में भी डिस्ट सबसे अधा तेज है यहाँ पर तो इस photos में आपको समझ मेरा कि जो green वाली गाड़ी है उसकी position सारे car में उसकी speed सारे car में सबसे ज़ादा है सबसे slow किसकी है तो वो आपके perception पर आप यह decide करिए कि कौन सी गाड़ी की speed सबसे slow है थोड़ा सा मुश्किल होगा यह decide करने में चुकि exact distances देख नहीं रहे हैं और कुछ गाड़ीया बहुत कम move करी है तो देखे the distance moved by objects in a given interval of time can help us to decide which one is faster or slower यनि एक amount of time में एक interval of time में अलग-अलग objects ने कितना distance travel किया है इस base पे आप यह बता सकते हो कौन सा object तेज़ था और कौन सा object slow था उसी तरीके से आप एक scenario को आप imagine करिए कि आप अपने दोस्त को bus stand पे छोड़ने गए हो अपनी bicycle पे अब आपका दोस्त उस bus में बैठ के जा रहा है और जब आपका दोस्त उस bus से बैठ के निकला और आपने भी उसी bus वाले रास्ते में अपनी cycle पे पैडल मार के चलना शुरू किया आपको क्या लगता है कि 5 मिनट के बाद किसका distance जादा होगा अब यहाँ पर छोटी मूटी चीज़ों मत आईएगा कि जाम लगा हुआ है तो आपकी cycle से बहुत जादा जो तेज चल रहा है उसमें higher speed होगी एक 100 meter race की अगर हम लोग बात करें तो हम बहुत आसानी से दिखा सकते है कि उस 100 meter race में जितने भी लोग दोड़ रहे सबसे तेज कौन दोड़ रहा है चूँकि obvious ही बात है 100 meter की race जब खतम होगी जो सबसे आगे होगा वही सबसे तेज दोड़ रहा होगा तो speed नाम के शब्द से आप ठीक ठाक amount में acquainted है एक और शब्द होता velocity velocity और speed में क्या फर्क होता आपको पता है क्या speed एक scalar quantity है और velocity एक vector quantity है scalar quantity और vector quantities में क्या फर्क है क्या direction का कुछ लेना देना है इससे यह बस मैंने एक base बनाया है जो कि आगे की classes में clear होगा अब speed पर आजाते हैं तो उपर दीओ एक्जाम्पल से यह समझ में आ रहा है कि higher speed यानि speed जाता है यह चीज़ को indicate कर रहा है यह इस बात को indicate कर रहा है कि एक given amount of distance को किसी एक particular entity ने चाहे वो car हो चाहे वो bus हो चाहे वो पैदल चलने गाला इंसान हो कम समय में cover किया है तो एक larger distance को जब आपने कम समय में cover किया दूसरों के comparison में तो बोला गया कि speed जाता है तो the most convenient way to find out which of the two or more objects is moving faster is to compare the distances moved by them in a unit time यह कितना distance travel किया in unit time यानि given amount of time में distance कितना cover हुआ तो if we know the distance covered by two buses in one hour we can tell which one is faster we call the distance covered by the object यह unit time is speed of the object यह सब मैं आपको बता चुका हूँ ठीक है अब यहाँ पर बात करते हैं कि मान लिजे एक car 50 km प्रती hour की speed से चल रही है यानि आप यहाँ पर यह imply कर रहे है कि वो car एक घंटे में 50 km चलेगी लेकिन क्या कभी ऐसा होता है कि आपकी car एक speed पे बहुत लंबी distance के लिए चल रही है आपके father office जाते होंगे या कोद कभी आप bike से कहीं गए हो क्या आपने यह सोचा है कि कभी भी आपकी bike या car एक ही distance पे चलेगी नहीं चलेगी जब आप bike को start करके थोड़ा आगे लेके जाओगे तो speed धीरी धीरी बढ़ेगी 5 km पर आवर, 10 km पर आवर 15 km पर आवर जब आप जाधा speed पर चल रहे हैं 40-45 km पर आवर की speed पर चल रहे हैं तो बीच में कोई बस आ गया, कोई tractor आ गया, कोई ठेले वाला आ गया, रिक्षे वाला आ गया तो automatically आप brake मारते हो आपकी speed कम हो जाती है तो कहने के मतलब यह है कि कभी भी जो आपकी speed है वो लगातार constant नहीं रहती है वो आपकी speed बदलती रहती है ठीक है तो जब यहाँ पर यह बोला गया कि भाई कार की speed है 50 km पर आवर ठीक है तो हम यहाँ पर consider क्या कर रहे है हम यहाँ पर consider यह कर रहे है कि यह कार अगर लगातार एक घंटे तक इस speed पर चलती रहेगी तो वो कितना distance कवर करेगी 50 km कवर करेगी हम यह नहीं पर consider कर रहे है कि यह कार एक घंटा चलेगी या नहीं चलेगी यानि मालीजे कार एक चल रहे है और बोला गया कि एक instance पर इसकी speed 50 km पर आवर है तो हम यह बोल रहे है कि इस समय पर car उस speed पर चल रहे है कि अगर एक घंटे तो चलती रहेगी तो 50 km कवर कर लेगी हम यह नहीं बोल रहे है कि भाई वो लगातार 50 km पर चलेगी ठीक है तो the speed calculated here is actually the average speed of the car तो यनि कि माल लिजे कि किसी एक सिनारियो में आप से बोला गया कि भाई इस सिनारियो में इतने distance के लिए इतने time period के लिए इस car की जो average speed रही है या फिर इस car की जो speed रही हो 50 km पर आवर रही है यनि कि अगर आपको specific set of constant दे दिया है कि माल लिजे एक benchmark दे दिया कि इतने समय में या फिर एक benchmark दे दिया कि इतने distance के लिए तो अगर इतने distance के लिए इतनी speed रही है या फिर इतने time के इतनी speed रही है यानि कि उस time period में या उतने distance में जो speed थी 50 km per hour वो actually में उसकी average speed की यहां पर average speed का concept आता है और average speed हमेशा ध्यान रखेगा total distance traveled upon total time taken okay इसका mathematical mathematics में इसका बहुत सारा implementation होता है बहुत सारे सवाल average speed से related आते हैं mathematics में जैसे जैसे आप higher up the classes जाएंगे आपको इस अवाल देखेंगे तो speed क्या होगा है total distance covered upon total time taken आगे बढ़ते हैं एक छोटा सा fact दे रखा है यहां पर everyday life में हम ने देखा है कि जितने भी objects हैं वो बहुत लंबे distances के लिए या बहुत लंबे time durations के लिए constant speed में normally नहीं चलते हैं और मान लीजे कि देखें if a speed of an object moving along a straight line keeps changing जो की normally होता है कि अगर कोई एक object एक straight line में चल रहा है और उसकी speed regularly change हो रही है तो उसके motion को आप बोलोगे non uniform motion और वहीं पे गरेंगे हम idealistic scenario ले ले लेते हैं कि कोई एक object एक straight line में एक ही speed से लगातार चलता चला जा रहा है तो उसको आप बोलोगे uniform motion और जब uniform motion हो रहा है तो जो actual speed है वो average speed के बराबर होगी जब non uniform motion हो रहा है तो अलग-अलग-अलग time अलग-अलग-अलग समय पी जतनी speed होगी फिर उसके distances और time के इसाब से आप total average speed को calculate करोगे तो average speed का जो calculation होता है non uniform motion में थोड़ा tricky हो गाता है but uniform motion में सीधा-सीधा है चुकि uniform motion एक idealistic सिनारियो है जो कि normally नदर नहीं होता है ठीक है अब हमको यह पता चल गया कि speed of an object हम decide कर सकते हैं कि अगर एक certain amount of distance को मज़र करने में कितना समय लग रहा ह एक certain amount of distance को travel करने में कितना समय लग रहा है अगर यह हम जान लेते हैं तो हम एक object की speed भी जान लेंगे चाहे km per hour में जाननी हो चाहे meter per second में जाननी हो अब measurement of time की बात होगी measurement of time देखे अगर मान लीजे आपके पास clock नहीं है तो आप यह कैसे decide करोगे कि दिन का कौन सा समय हो रहा है इस समय पर देखे इस समय पर जो हम लोग की समाने में रह रहे हैं हम लोग चाहरों तब घड़ियों से घरे हुए हैं mobile में घड़ी हाथ में घड़ी घरों में resources available है लेगिन क्या पहले इस तरीकी resources हमारे elders के पास available थे तो क्या हमारे elders shadows को देखे अप्रॉक्सिमेट टाइम बता सकते थे एक इंस्ट्रुमेंट आता था संडाइल नाम का संडाइल नाम के इंस्ट्रुमेंट से एक pointed करके एक iron सी rod उठी रहती थी उसकी shadow को देखे उस समय पे जो हमारे elders हुआ करते थे वो time को बता दिया करते थे लेकिन अब यह बात समझ में आए कि एक दिन में समय क्या हो रहा है इसके लिए माली जो कुछ instruments बता लिए तो जो हम हमारे nature में होने वाले phenomena को observe करते थे और हर phenomena कुछ समय के बाद repeat होता था तो कुछ phenomena ऐसे होते थे जो definite interval of times पर repeat होते थे जैसे कि एक example यह है कि आप देखोगे कि sun भाई सुबह rise करता है और शाम को set करता है तो वो लोग क्या करते थे कि जब सुबह rise होगा उसको 6am माल लेंगे जब set होगा उसको 6pm माल लेंगे यह 6am 6pm उसमें नहीं चलता था मैं एक example दे रहा हूँ कि वो जिस तरीके से time को calculate करते थे माल लेंगे उन्होंने सुबह के time को 6 माल लिया 6pm माल लिया अब यह आपको हमको पता है कि सूरज का जो exact निकलने का time होता है वो fix नहीं है थोड़ा sunrise किया तो माल लिया 6am जब sunset किया तो माल लिया 6pm और एक बार sunrise किया फिलेके अगले sunrise तक क्या हो गया पूरा एक दिन हो गया तो बज़ा time between one sunrise to the next was called a day similarly अगर एक month को measure करना हो तो कैसे measure करेंगे भाई new moon आया new moon के बारे मैंने बहुत बता रखता है उपने geography वीडियो में वहाँ जाके देखिए और फिर अगला new moon जब आएगा तो एक new moon से new moon के बीच का जो समय होगा वो होगा एक month ऐसा क्यों होता है इसके बारे मैं classic science में बहुत अच्छी तरीके से discuss किया है कि भाई एक new moon हमको एक महिने में एक बार ही क्यों दिखता है इसके बारे में पता करने कोशिच कीजिए नहीं अगर आपको मालूम है जाके में पुरानी वीडियो को देखे या गूगल पर सर्च मारी है अगर देखे एक year को कैसे पता करते थे एक year वो समय था जो कि earth लेता था एक sun के चारों तरफ एक चक्कर काटने तो a year was fixed as a time taken by earth to complete one revolution of the sun तो अब सकते हैं कि हमारे जो elders थे हैं उनको कुछ अत्तक ये पता था कि भाईया sun का चारों काट रहा है हमारा अर्थ और इतना करने में उसको एक साल लग रहा है तो कुछ इस तरीके की चीज़ों को methodologies को use करके फुराने जमाने में जो है प्राय एल्डर्स थे वो time को पता करते हैं अब देखें आज की date में technology इतनी जादा बढ़ गई है कि हमको भाईया intervals measure करने है और shorter देना date intervals measure करने होते हैं तो हमने देखा वह clocks और watches है आपको एक interview देना इंटर्वी ने time दिया कि exact 9.30 बजे आपका interview शुरू होगा आप 9.10 मिनट पे office में पहुँच जाईएगा तो एक set time आपको दे रख रहा है ये set time की requirements कौन पूरा करता है? clocks, watches ये common measuring devices हैं, ठीक है? अब कभी आपने सोचा है कि ये clocks और watches time को कैसे measure करती है तो जो working of clocks है थोड़ी सी complex होती है लेकिन ये जो clocks अपने time को regularly बदलती रहती है वो एक simple सी चीज़ से बदलती है simple methodology से बदलती है वो होती है periodic motion और one of the best examples of periodic motion is simple pendulum pendulum, pendulum की बात हम यहाँ पे भी करेंगे, pendulum की बात मैंने वहाँ पे भी करी है इस wall clock में भी नीचे की सरफ आपको एक pendulum रटका नजर आ रहा है तन, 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 पुराने जमाने में घरों में ऐसी watches हुआ करती थी आज की डेट में heritage watches बन गई तो हो सकता है कहीं आपको दिख जाएं तो यह wall clock है, अब जरूरी नहीं कि wall clock के अंदर आपको ऐसे pendulum नजर आए कहीं करी केवल गड़ी नजर आती है, यह table clock है जो आपकी tables पर रखी रहती है और यह digital clock है, इनका जमान आज की डेट में चल रहा है और यहां यह रहा आपका pendulum दोस्तों, यहां पर पहले एक ceiling से pendulum अटका हुआ है और उसके आज उस pendulum की अलग-अलग यहां पर positions दिखा रखी है तो 13.4 में simple pendulum और 13.4 B में different positions of the bob of an oscillated symptom problem तो मेरी O को अगर आपने A पे ले जाके छोड़ दिया तो A से B जाएगा, फिर A आएगा, फिर B जाएगा, फिर A आएगा, यह इसका हो जाएगा oscillation ठीक है तो simple pendulum consists of एक छोटी सी metallic ball होगी या फिर उस metallic ball की जगा एक piece of stone होगा जिसको एक rigid stand से आप एक thread से लटका होगे उपर आपको ये ये आपको rigid stand नजर आ रहे है दोनों में और ये thread नजर आ रहे है और नीचे ये ball कह लीजे या stone जो चाहे आप लटका सकते हो इस metallic ball को या stone को आप बोलोगे bob of the pendulum अब 13.4 A में हमने देखा कि pendulum बिल्कुल रुका हुआ है अपनी mean position में है hill नहीं रहा है अब अगर आप इस ball को थोड़ा सा एक जगा से हिला के छोड़ दो और जब थोड़ा सा एक जगा हिला के आप छोड़ोगे तो छोड़ते वाद आप इस बात के ध्यान रखना है कि आप उसमें कोई extra force ना लगा रहे हो बस वहाँ पर उस position पर ले जाके आप छोड़ दीजे चाहे A position पर ले जाके छोड़ दीजे तो O पर आपने ball को पकड़ा A तक खींच के लेके गए और A पर आपने freely छोड़ा उसको कोई धक्का नहीं मारा उसमें और यह oscillation आपका शुरू हो जाएगा यहाँ पर ठीक है तो जो to and fro motion होगा इस simple pendulum का इसको periodic motion बोलते हैं इसको oscillatory motion भी बोलते हैं और एक oscillation क्या होता है यहाँ पर आपको यह समझना है एक oscillation क्या होगा अब यह आप देखोगे कि oscillation कहां से measure कर रहा हो अगर आप oscillation को O से measure कर रहा हो सबसे पहले बात देखिए माल लिजे A से शुरू हुआ oscillation A पर लाके आपने उस चीज़ को छोड़ दिया तो यह चीज A से O पर जाएगी फिर O से B position पर जाएगी फिर B से O position पर आएगी फिर O से A पर जाएगी तो यह जो पक्रिया होई जिसमें आपने A से छोड़ा तो A से B पर गया और B से वापस A पर आया इसको आप बोलोगे one oscillation समझ गए वही पे अगर आप oscillation को O से measure कर रहे हो तो O से चीज चली हो, माल लिजे B पे गई ठीक है, फिर B से वापस O पे आई O से A पे गई और फिर A से वापस O पे आई तो अगर O के respect मेज़र कर रहे हो तो यह होगा एक oscillation कि O से B पे गया, फिर B से O पे आया फिर O से A पे गया, फिर A से O पे आया वही चीज है कि अगर आप B के respect मेज़र कर रहे हो तो B से O पे गया, O से A पे गया फिर A से O पे आया, फिर O से B पे आया तो यह एक oscillation हो जाएगा अगर आप respect, अगर आप reference B को ले रहे यानि कि यह एक oscillation करने में जितना समय लग रहा है इसको, that is the time period of that particular pendulum. अब आगे देखिए, activity 13.2 देखते हैं, 13.4, ए फिगर में जैसे simple pendulum बचाया है, वैसे ही आप एक pendulum बनाईए, एक thread ले लिजिए, जो कि नेरली एक मीटर का है, अगर आप सपास में कोई fan हो, तो fan को मंद कर लिजिए, क्योंकि fan की हवा से, वो bob हिल सकता है, ठीक है, फिर, bob of the pendulum को बिल्कुल बीच में लटकने रहन दीजिए, और जहां पर वो bob of the pendulum लटक रहा है, उसके just नीचे, सीधे नीचे, जो ground है, वहाँ पर आप एक mark लगा सकते हैं, अपने marker से, ओके, आप देखिए, time period अगर आपको measure करना है pendulum का, तो आप एक stop watch रखते हैं, जो तो अच्छा रहेगा, चुकि stop watch में थोड़ी से precise measurement हो जाती, इनकेस अगर stop watch नहीं भी है, तो थूड़ी पर उस मेंनद करके, आप clock से या wrist watch से भी pendulum का time period निकाल सकते हैं, तो अब आप एक क्याम करोगे, pendulum को motion के लेने के लिए, bob को हलका सा चूओगे, थोड़ा side पे लेके आओगे, इस बात पर ध्यान रखोगे कि यह जो string है, यह string stiff रहनी चाहिए, tight रहनी चाहिए, धीली नहीं होनी चाहिए, यह बात याद रखेगा, धीली बिल्कुल भी नहीं होनी चाहिए, इसमें हलका सा भी धीलापन नहीं होना चाहिए, और फिर जब आप इस bob को छोड़ोगे एक जगा पिलाके, तो आप bob को freely release करोगे, आप bob को push नहीं करोगे, it is not to be pushed, अब देखिए, A से आपने छोड़ दिया मान लीजे, आप वो कैसे मज़र करना है, अगर आपके पास stop watch है तो बढ़ी आए, A से मान लीजे आपने छोड़ दिया, और जैसे ही वो O पे पहुंचेगा, आप अपनी stop watch को दबा दो, फिर वापस जब वो O से एक पूरा चक्कर काट काएगा, तब अपनी stop watch को बंद करो, और इससे आप उसके, क्या चीज़ को measure करने की कोशिश करोगे, एक काम आप और कर सकते हों कि इन measurements को और accurate करने के लिए आप क्या कर सकते हो, कि measure the time of the pendulum take to complete 20 oscillations, अब ये 20 oscillations आप mean position 0 से measure कर रहे हो, A से measure कर रहे हो, B से measure कर रहे हो, वो आपके मर्ठी लेए, लेकिन आप 20 total oscillations को measure करिए, ठीक है, और उसकी आप एक बनाइए, table, और table 13.2 में आप ये करिए, ओके, तो first observation एक sample है, आपकी जो observation आईगी, sample यहाँ पे लिखा हुआ है, कि देखें भी ये 42, 20 oscillations को करने में 42 second लगे, और एक time period 42 बटे 20 निकल के आए 2.1 second, यनि एक oscillation में इस bob को 2.1 second लग रहा है, आप जब इस activity को करोगे, तो 2.1 second से भी आंसर अलग हो सकता है, ओके, तो your observation could be different, repeat this activity a few times, इस activity को एक बार करने के बाद एक दो बार और करिया, अब इतना time jam आपने लगाया है, आप stand लेके आए हो, front लेके आए, ball लेके आया हो, तो कुछ बार करके देख लो, और हर बार देखो कि क्या कुछ changes आ रहे हैं, क्या time period आपका pendulum, इस pendulum, एक particular pendulum के case में, हर case में एक आ रहा है, देखेंगे friends, लमसम एक ही आ रहा होगा, थोड़े बहुत differences हो सकते हैं, चुकि थोड़े बहुत differences तो आप से measure करने में भी हो जाएंगे, ठीक है, उसके बाद, अगर आप उसके displacement को हलका बहुत change करते हो, तो time period पर उतना effect नहीं आगा, क्या कहना है का मतलब यह है यहाँ पे, कि मान लिजे, जब आप इस bob को, इस o position से a position पर लेके आए, तो मान लिजे एसे थोड़ा और आगे लेके जाते हैं, यहाँ से छोड़ते, तो क्या यहां से छोडने से इसके time period पर फ़र्क आता है, क्या यहाँ से छोडने से इसके oscillation के time period पर फर्क आता है, आप देखोगे कि नहीं आएगा, तो initial displacement अगर आपने आगे पीछे कर दिया है तो उतना measurement में उतना time period में फर्क नहीं आएगा ओके तो इस तरीके से एक simple pendulum काम करता है आज की रेट में friends, सब लोग clocks और watches का इस्तमाल कर रहे हैं जिसमें होता है एक electrical circuit और इस electrical circuit में cells होते हैं यह जो clocks होती है यह quads की clocks होती है और यह जो quads की clocks time को measure करती है पहले जो clocks available थी और जो pendulum based clocks available थी उनसे थोड़ी ज़्यादा accurate है यह quads की clocks यहाँ पे friends आपको मैं एक observation देना चाहँगा एक interesting story है ठीक है और यह interesting story Galilio-Galilee से related है Galilio-Galilee active थे 1564 से 1642 में आपने इनके बारे में सुना होगा यह उन्होंने time period of a given pendulum एक constant होता है एक particular pendulum का time period constant होगा इस चीज़ को prove किया था Galilio-Galilee ने कैसे किया था एक बार Galilio भाहिया आपने चर्च में बैठे थे उन्होंने देखा कि चर्च की सीलिंग से एक lamp लटा करा है chain के साथ तो वो थ pendulum कितरा लटा करा था अब उन्होंने देखा कि उस pendulum के एक oscillation में उनकी pulse जो धड़क रही थी वो एक amount में धड़क रही थी यह एक oscillation हुआ उन्होंने पनी pulse को measure किया दूसरा oscillation उन्होंने पनी pulse को measure किया हर बार वो pulse सेम आ रही थी तो फिर गैलीलियों का दिमाग चला उन्होंने का कि भाईया और उन्होंने बहुत सारे अलग-अलग pendulum बना कर अपने observation को चेक दिया और उन्होंने देखा कि अगर एक pendulum एक particular length का है तो वो एक oscillation में हमेशा उतना ही समय देने वादा है हाँ अगर आपने pendulum के thread की length को बतल दिया तब यह time period बतल जाएगा और इसके basis पर बनी pendulum clocks pendulum clocks के बाद बनी है आपकी यह जो digital clocks अभी मैंने आपको बताना quads clocks तो यह quads clocks ज़ादा efficient है जो आप winding clocks या wrist watches पहना करते हैं पहले के जबानों में pendulum clocks से थोड़ी एच्छी होगी है अब तो quads clocks आगे हैं quads clocks जैसा कि मैंने बताया थोड़ी ज़ादा efficient होगी है तो यह नहीं time measurement में भी efficiency एक limit से अब ज़ादा बढ़ रही है पहले pendulum clocks से पहले तो sundial इस्तमाल किया जाते हैं sundial की साथ साथ और water tub के बदर से पानी कर वो निकाला जाता था और भी बहुत सो तरीकें से जिसको अभी हम देखेंगे बाद में आपकी arrest watches आ गए हैं वो भी pendulum के basis पे काम कर रही थी ठीक है और धीर दिने improvements और होते गए टाइम और स्पीड की उनिट्स देख लेते हैं तेकि टाइम की basic unit होती है second जिसका symbol होता है S जो largest units है वो है minutes जिसका symbol होता है min hours जिसका symbol है H आपको पता भाई ये symbols एक दूसरे साथ कैसे related है एक गंटे में होते हैं 60 minute एक minute में होते हैं 60 second आपको ये मालून है speed की basic unit आप कैसे निकालोगे तो speed होती ही distance upon time तो unit हो सकती है आपकी meter per second unit हो सकती है आपकी kilometer per hour unit हो सकती है आपकी meter per minute आप जो चाहिए वैसी मिला लो तिर आगे दिखते है एक बात आपको हमेशे याद रखना है जब भी आप symbols लिखेंगे units के ठीक है तो singular में होने चाहिए जैसे for example units है kilometer ठीक है तो आप माल लीजे कि 50 kilometer लिखना है तो आप 50 kilometers ना लिखे 50 kilometer लिखेंगे वैसे एकर आपने किसी चीज़ के length आप भी वो निकल के आई 8 centimeter तो आप 8 centimeter लिखेंगे ना कि 8 centimeter तो यहाँ पर plural tense लेके मत आईएगा अब यहाँ पर भूजो के दिमाग में आया पुरापाद एक दिन में कितने second है एक साल में कितने आवर से तो एक दिन में second कितने है वो मैं बहुत आसानी साब को बता देता हूँ एक साल में कितने आवर से वो कुछ calculate करिए और करिएगा जरूर इसको छोड़के आगे मत बढ़िएगा तो एक दिन में हो गए 24 घंटे एक घंटे में हो गए 60 मिनट एक मिनट में हो गए 60 सेकेंड कर दिजिए multiply 30 इंटू 60 हो गए 36 और इंटू 24 से multiply कर दिए जो आजाए वो आपका अंसर हो जाएगा ना आगे चलते हैं करने के लिए अब यूनिट का इस्तमाल आपको किस तरीके से करना है वो आप किस तरीके से देखोगे जैसे कि friends यहाँ पर देखिए it is convenient to express your age in years rather than days in hours अगर आपको अपनी age को express करना है तो आप बताओगे 20 साल का हूँ 30 साल का हूँ यह नहीं बताओगे कि मैं इतने दिन का हूँ यह इतने गंटे का हूँ similarly it will not be wise to express in years the time taken by you to cover the distance between your home and school यह नहीं home से school पहुशने है आजा गंटा लगा, एक गंटा लगा, दो गंटा लगा यह सही है अब आप यह सुना बताओगे कि इतने बटे इतने साल लगे फिर जो एक सेकंड का time period होता है यह कितना बड़ा होता और कितना छोटा होता इसके बारें बात कर लेते है नॉर्मल यह कहा जाता है कि जितना समय आपको लगेगा यह बोलने में क्या? 2001 अब जो 2001 बोला मैंने इसको बोलने में लंग सम एक सेकंड लगता है और इसको आप verify कैसे करोगा यह ऐसे बोलो 2001 to 2010 अब यह एक तरीका है चीजों को बोलने का यह चेक करने का कि क्या यह exact है बट exact नहीं है अलग-अलग लोगों के बोलने की अलग-अलग speed होती है ठीक है वो speed vary कर सकती है बात की जाए अगर pulse की तो एक normal healthy adult की जो pulse है वो कितने पर beat करती है तो एक minute में 72 times वो beat करती है तो obviously बात है अगर वो एक minute में 72 times हो गई तो 60 seconds में 72 times हो गई तो 10 seconds में कितना हो जाएगी तो 72 बाइच है 12 times हो जाएगी यह जो pulse है यह actually मैं आपको धड़कने की speed बता रहा हूँ तो यहाँ पर speed की बात हो रही है और आप pulse को pulse per minute में या pulse per second में measure कर रहे है तो एक तरीके से time और distance और speed का application है यहाँ पर पस्तर कितना हो गए कि distance यहाँ पर pulse हो गई है pulse एक बात आया कि नॉर्मार हेल्दी एड़ल्स में pulse अगर बहततर है children से pulse थोड़ी सी जादा होती है अब इसलिए अब देखे पहेली ने सोचा कि भाईया जब pendulum clocks नहीं थी तब time कैसे measure किया जाता था अब यहाँ हेली की दिमाग में अच्छे-च्छे ideas आने शुरू किया और बहुत जरूरी है इस तरीके का ideas लाने पुराने जमाने measuring devices यूज की जाते थे कैसे-कैसे measuring devices थे friends संडाइस हुआ करते थे water clocks हुआ करती थी sand clocks हुआ करती थी क्या होते हैं sun dives, water clocks, sand clocks जला देख लेते हैं एक बार यह देखिए friends यह है आपकी sand clock अब इस sand clock में क्या होगा कि देखिए एक-दो खांचे बने हुए और इन खांचों में छोटी-छोटी-छोटी से sand दूसरे खांचे में जा रही है जब एक खांचे की sand पूरे दूसरे खांचे में निकल जाएगे तो भाई एक particular amount of time भी दिया फिर आप इसको उल्टा करके रख दोगे तो इस तरीके की sand clouds पहले इस्तिमाल की जाती है ये एक water clock के फ्रेंट्स ancient Egypt में इसको इस्तिमाल किया जाता था बाहर की तरफ देखे इसमें कुछ impressions भी बने हुए इस water clock के base में एक छोटा सा गड़ा होता था और इस water clock को पानी से भर के रख दिया जाता था और कहा जाता था कि जितनी देर में इस गड़े से पूरा का पूरा पानी निकल जाएगा उतनी देर में इतना amount of time बीद गया है ऐसा बोला जाता था और वहीं पर देखे संडाइल्स इन संडाइल्स को पूरे दुनिया भर में इस्तमाल किया जाता था इन संडाइल्स के आउटर एंड में देखिए तो आपको time की notations नज़र आ रही है Roman script में और यह जो खाचा उठा हुआ है संडाइल्स के बीच में यह sun के थुरू कुछ shadows बनाएगा और उन shadows के थुरू आप यह बता कर पाओगे कि एक समय पर कितना time हो रहा है directions भी देखे south, south, east, south, west, west लिखे हुए इस तरीके की measuring instruments इस्तमाल किये जाते थे संडाइल की जो functioning है न जो measurement है न टाइम का बढ़ा है मैं आपको रेकमेंड करूँगा कि एक बार खुद से आप sun dials कैसे काम करते है इसको identify करने की कोशिश करिए दिमाग लगा यह बहुत मज़ा आता है थोड़ा मुश्किल है नहीं समझ में आएगा तो अगर आप में से 100 लोग भी यह comment करके बताएंगे कि सर sun dials पे अलग सी वीडियो बना दीजे तो मैं बना दूँ तो देखिए time को measure करना हमें आगया distance को measure करना हमने आगया distance को पेले हमने measure करना सीखा था time को measure करना हमने थोड़ा बहुत यहां से सीखा अब जब आपने time और distance दोनों को measure कर लिया तो आप एक object की speed में निकाल सकते हो तो हम यह आप एक speed of ball को identify करने की कोशिश करते हैं इस activity 13.3 में तो जमीन पे आप एक straight line में आईए chop powder line से और आपने दोस्ट से बोलिए कि उस line से पुर एक या दो मीटर दूर खड़े हो फिर अपने दोस्ट से कहिए कि ball को सरकाए inner direction perpendicular अभी पढ़ रहा हूँ पिर पूर समझाता हूँ और फिर जैसे ही वो बाद जो ball है उस line को cross करेगा उस समय का time note करिए या उस समय stop watch चला दीजे और उसके बाद जब ball रुकेगी उस समय के time को note करिए आप देखे कि कितना समय लगा उस ball को rest में आने में और वो ball ने कितनी distance चली उसको measure करिए और उससे speed को measure करिए देखते हैं यह देखे यह रही वो line दोस्त आपको यहां बैठा है एक-एक करके आप ball फेकिए जैसे यह ball उस line को cross करेग stop watch पे उस समय पर अपना time लिख लिजे और जब ball rest में आजा तब time लिख लिजे फिर ball उस line से कितना आगे गई यह वो distance लिख लिजे उस distance को time से divide करके speed पता करने की कोशिश कीजे ball की measure the distance between the point at which ball crosses the line and the point when it comes to rest तो यह भाईया अलग-अलग groups इस activity को करें और आप सब अपने measurements को record करें speed की ball को हर जगा पे निकालने की कोशिश करें फिर आप अपनी speeds को अपने friends के साथ compare कर सकते हैं जब आप चलते हैं तो आप अपने चलने की speed को compare कर सकते हैं जब आप cycling करते हैं तो आपने cycling की speed को compare कर सकते हैं जैसे आपका एक दोस्त है Rohan अगर आपको यह पता है कि रोहन का स्कूल उसके घर से 2 km दूर है और आपको पता है कि आपका स्कूल आपके घर से जो आपका स्कूल है वो आपके घर से 3 km दूर है तो आपको जितना समय लगा रोहन को जितना समय लगा वो आप अपनी stopwatch से रखके आप दोनों की स्पीडों को calculate कर सकते है और इससे आपको मालों पढ़ जागा कि भाई, किसकी personal speed phase है ओके यहाँ पे कुछ जानवरों की speed दी गई है, पर उस जानवरों की speed पे जाने से पहले, ऊपर कुछ important चीज़ें छूट गई है तो उनको देख लेते है यहाँ पे देखे प्रेंट the smallest time interval that can be measured with commonly available clocks and watches is one second normally clocks, जो normal clocks and watches होती है उसे जो minimum amount or time of measure कर सकते हो, वो होता एक second अब तो भाया, कुछ special clocks आती है जो एक second से बहुत छोटे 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 interval को भी नाप सकती है कुछ ऐसी clocks है जो 1 millionth और even 1 billionth of a second को भी नाप सकती है 1 millionth of a second को microsecond बोलते हो ठीक है 1 billionth of a second को आप nanosecond बोलते हो ओके तो फ्रेंट्स जो sports में time measuring desires होते हैं जैसे कि अब Olympics है अब Olympic की record बनागा 100 meter, 200 meter, 400 meter category में इस athlete ने इतना record बनाया इतना record बनाया आप सेकेंड भी measure करने की आपकी capability होनी चाहिए वहीं पर स्पेस में जो activities हो रही है वो centuries में हो रही है 100 साल, 1400, millenniums में हो रही है आप देखते हो कि ages of the stars and planets of billions of years में calculate करते हो तो यहाँ पर एक जगह देख रहे हो कि जो आपका time का division हो रहा है और एक जगह आप देख रहे हो कि भी आप millions of years और billions of years से बात कर रहे हो तो lower limit को upper limit से compare करने कोशिश कीजिए आपको यह बहुत बड़ी range दगर आ जाएग तो आप समझ सकते हैं कि humankind कितनी बड़ी time की range से इस समय पे deal कर रहे है यहाँ पे देखिए जंतर नवंतर दिल्ली एगर आपको अभी गए हो वहाँ पे sundile है natural sundile है जाके उस sundile को देखिए sand clocks क्या है water clocks क्या है यह मैंने आपको बता दिया यह टोकरी है और इसके बीच में वो छेद है बहुत simple सी functioning थी अब देखिए यहाँ पे मैंने क्या बता है कि कि स्क्वेरल की डॉमस्टिक माइस की हुमान जाइन टॉर्टल स्नील किलोमीटर पर आवर में यहाँ पे दे रखी है इसको मीटर पर सेकंड में हमको चेंज करना है तो इस पर अभी हम लोग पलट के आएंगे तो दोस्तों यहाँ पे रॉट के आएंगे रॉकेट्स वाला जो यहाँ पे लाइन लिखी हुए यहाँ से हम अब अपनी अगली वीडियो में शुरू करेंगे रॉकेट्स वाली और फ्लस किलोमीटर पर आवर का मीटर पर सेकंड में जो कनवर्जन है वो भी हम अगली वीडियो में देखेंगे यहाँ पे मैं वीडियो को रोख रहा हूँ चुकि वीडियो ज़रू से ज़्यादा लंबी ना हो जाए सत्तर अपन ने इस NCRT में तो काफी बड़ी है इसलिस को मैं दो बागों में तोड़ रहा हूँ तो आई होप यह वीडियो आपको पसंद आए पसंद आए दो चैनल को जुरू लाइक कर लीजेगा वीडियो को लाइक कर दीए चैनल को सब्सक्राइब कर लीजे लाइक करें बिना मच जाए लाइक कर देंगे बड़ी भेर्वानियोंगी थैंक यू फॉर वाचिंग एवर्टेंड नवगरेट देंगे